competition target channel में आपका स्वागत है। चलिए दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए simple interest का कुछ बेसिक प्रश्न को लेकर के आया हूँ, क्योंकि कठिन प्रश्न बनाने से पहले बेसिक जान लेना काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है। जब तक आपका बेसिक क्लियर नहीं होगा, आप कठिन प्रश्न को आसानी से सॉल्व नहीं कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसका बेसिक क्या है आज साधारण ब्याज का। इसमें आपको कुछ पहले फार्मूला को देखना होगा और कुछ फार्मूला यदि आपको याद हो जाएंगे तो प्रश्न करने में बहुत आसानी होगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं इंटरेस्ट, इंटरेस्ट बराबर होता है P into R into T by hundred होता है, जहाँ पे आई जो है कि आपका ब्याज होगा और P मतलब प्रिंसिपल होता है, ये मूलधन हो गया, आर का मतलब रेट, रेट मतलब दर हो गया और T समय होता है और ये 100। तो यदि हमको ब्याज निकालना हो तो हम इस फार्मूला पे आराम से निकाल सकते हैं, ठीक है। यदि हमको मूलधन निकालना हो, ब्याज दिया हुआ रहेगा, मूलधन निकालना हो तो हम आसानी से इस, इस फार्मूला पे हम निकाल सकते हैं। तो मूलधन बराबर हो जाएगा ब्याज गुने 100 बटा दर गुने समय। चलिए तीसरा देखते हैं फार्मूला। अगर हमको दर निकालना होगा, रेट निकालना होगा तो interest into hundred by principal into time, मतलब ब्याज गुने 100 बटा मूलधन गुने समय करके हम दर निकाल सकते हैं। चलिए यहाँ पे चार नंबर देखते हैं। समय यदि हमको निकालना हो तो हम उसके लिए भी ब्याज गुने 100 बटा मूलधन गुने दर करके हम समय को भी निकाल सकते हैं। पाँच नंबर देखते हैं फार्मूला। यदि हमको मिश्रधन निकालना हो, ए है, ए मतलब अमाउंट होता है और हिंदी उसका मिश्रधन होता है। तो यदि हमको मिश्रधन निकालना हो तो मूलधन जोड़ इंटरेस्ट मतलब ब्याज, मूलधन जोड़ ब्याज दोनों को अगर जोड़ देंगे तो मिश्रधन निकल जाएगा। यदि हमको सिक्स देखते हैं, यदि हमको मिश्रधन निकालना हो, हमको ब्याज मालूम नहीं हो, तो उस स्थिति में हम क्या करते हैं कि मूलधन मालूम रहेगा, ब्याज हमको मालूम नहीं है, तो दर और समय दोनों हमको मालूम होगा। तो उस स्थिति में हमको डायरेक्ट, अ, मिश्रधन निकालने के लिए P into one plus R गुने टी बटा एक सौ करके हम निकाल सकते हैं मिश्रधन। यदि हमको मूलधन निकालना हो, मिश्रधन मालूम हो और ब्याज भी मालूम हो, तो मूलधन निकालने के लिए P बराबर ए माइनस आई कर देंगे, मतलब अमाउंट माइनस इंटरेस्ट कर देंगे तो हमारा प्रिंसिपल निकल जाएगा। चलिए आगे देखते हैं।
यदि हमको मूलधन निकालना हो और हमको मिश्रधन दिया हुआ हो लेकिन ब्याज मालूम नहीं होगा, उस कंडीशन में हम मूलधन बराबर मिश्रधन गुने एक सौ बटा एक सौ प्लस दर गुने समय, इस फार्मूला पे हम मूलधन निकाल सकते हैं। चलिए बारी बारी से हम कुछ क्वेश्चन को देखेंगे और उससे जो है कि और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। चलिए पहला प्रश्न है कि पच्चीस सौ रुपये का पाँच प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से चार वर्ष का साधारण ब्याज क्या होगा। अब यहाँ पे देखिए पच्चीस सौ रुपया ये हमारा पी दिया हुआ है पच्चीस सौ रुपया, ठीक है, और यहाँ पे आर दिया हुआ है पाँच परसेंट, ठीक है, और यहाँ पे समय जो है, समय मेरा दिया हुआ है चार वर्ष, चार वर्ष मेरा समय दिया हुआ है। तो आप इस फार्मूला, एक नंबर फार्मूला पे भी आप आराम से निकाल सकते हैं कि पच्चीस सौ गुने पाँच गुने चार बटा एक सौ करके दो जीरो से दो जीरो काट दीजिए। अब इसको हम गुना करेंगे तो चार पचे बीस और पच्चीस दूना पचास, पाँच सौ रुपया हमारा क्या निकला, ब्याज निकल गया, ठीक है। या एक और भी तरीका से आप इस, इस प्रकार के प्रश्न को निकाल सकते हैं। यहाँ देख सकते हैं कि पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज हो रहा है, मतलब पर हर साल पाँच प्रतिशत ब्याज लग रहा है पच्चीस सौ रुपया पर। तो चार साल का ब्याज निकालना है। यदि हमको चार साल तक पाँच प्रतिशत, पाँच प्रतिशत प्लस पाँच प्लस पाँच, चार साल तक जो है कि पाँच पाँच प्रतिशत अगर ब्याज लगेगा तो टोटल ब्याज कितना लगेगा, बीस परसेंट लगेगा। तो इस तरह से आप डायरेक्ट निकाल सकते हैं पच्चीस सौ का बीस परसेंट मतलब हो गया बीस बटा एक सौ हो जाएगा। या यदि आपको परसेंटेज आता है तो इसका डायरेक्ट आप लिख सकते थे एक बटा पाँच, क्योंकि बीस प्रतिशत का एक बटा पाँच होता है। तो इसको हम काट सकते हैं इस, ऐसे भी। तो यहाँ पे कितना हुआ, ढाई सौ दूना पाँच सौ, तो ऐसे भी हम निकाल सकते हैं डायरेक्ट, ठीक है। चलिए आगे का प्रश्न देखते हैं। दो नंबर, कितने समय में पाँच हजार रुपये का दस प्रतिशत प्रति वर्ष साधारण ब्याज की दर से ब्याज एक हजार रुपया हो जाएगा। अब यहाँ पे देखे, देखिए कि यहाँ पे हमको मूलधन मालूम है पाँच हजार रुपया और उसका दर भी मालूम है, और कह रहा है कि एक हजार रुपया हो जाएगा।
मतलब यहाँ पे पाँच हजार रुपया दस प्रतिशत ब्याज जो है करके एक हजार रुपया उसका ब्याज हो जा रहा है, ठीक है। तो वह दर हमको निकालना है, सॉरी समय निकालना है, कितने समय में पाँच हजार रुपया दस प्रतिशत के ब्याज से जो है कि उसका ब्याज एक हजार रुपया हो जाएगा। तो हमको समय बराबर क्या होता है, आपको फार्मूला यहाँ पे चार नंबर फार्मूला देख सकते हैं कि समय बराबर ब्याज गुने एक सौ बटा मूलधन गुने दर। तो यहाँ पे हम डायरेक्ट लिख सकते हैं कि ब्याज कितना है, एक सौ सॉरी एक हजार गुने एक सौ बटा हम यहाँ पे मूलधन गुने दर लिख सकते हैं। अब इसको काट दीजिए, तीन जीरो से तीन जीरो ही कट जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कटेगा और ये पाँच दूना दस कट जाएगा। तो यानी कि दो वर्ष जो है कि मेरा समय निकल गया। ठीक है, उम्मीद है कि ये प्रश्न आपको समझ में आ गया होगा। फिर से मैं दोहरा देता हूँ कि यहाँ पे कितने समय में पाँच हजार रुपया का दस प्रतिशत प्रति वर्ष साधारण ब्याज की दर से ब्याज एक हजार रुपया हो जाएगा। मतलब पाँच हजार का दस प्रतिशत ब्याज जो है कि एक हजार रुपया हो जाता है, तो कितना समय में होता है, तो समय निकालना है। तो समय के लिए हम यहाँ पे आपको चार नंबर फार्मूला यूज करेंगे और यहाँ पे इसको हम काट करके आंसर ला सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। तीन नंबर प्रश्न देखते हैं। अजय दो हजार रुपया कर्ज दिया तथा तीन वर्ष बाद वह मूलधन से तीन सौ रुपया अधिक पाया, ब्याज की दर प्रति वर्ष क्या है। यहाँ पे हमको दर निकालना है, मतलब आर निकालना है। ठीक है, यहाँ पे मूलधन हमको मालूम है क्योंकि जितना हम पैसा किसी को कर्ज देते हैं या किसी से लेते हैं वो मेरा क्या होता है, मूलधन होता है। और यहाँ पे समय दिया गया है तीन साल के लिए, और जितना मूलधन था उससे ज़्यादा तीन सौ रुपया उसको मिला है, मतलब उसका ब्याज हो गया तीन सौ रुपया, यानी कि ब्याज भी हमको मालूम है। तो दर बराबर क्या होता है, तो आप तीन नंबर फार्मूला देख सकते हैं, क्या होता है, ब्याज गुने एक सौ बटा मूलधन कितना है दो हजार, दो हजार गुने समय, समय कितना है तीन। आप इस तरह से काट सकते हैं, दो जीरो से दो जीरो काट दीजिए, एक जीरो से एक जीरो काट दीजिए, यहाँ पे हम काट सकते हैं पंद्रह दूना तीस काट दीजिए और पाँच तिहाई पंद्रह काट दीजिए, यानी कि पाँच प्रतिशत उसका ब्याज, पाँच प्रतिशत उसका दर हो गया। ठीक है, चलिए चलिए आगे का प्रश्न है।
कि श्याम ने बत्तीस सौ रुपया साढ़े छः प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से उधार लिया, ऋण अदायगी के पाँच वर्ष के अंत में कितना रुपया देना होगा। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि ये P दिया हुआ है और ये R दिया हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे T भी दिया हुआ है। अब हमको निकालना क्या है, अंत में कितना रुपया देना होगा। मतलब क्या है कि मूलधन और ब्याज दोनों जोड़ करके हमको देना होगा, मतलब हमको अमाउंट निकालना होगा, मिश्रधन निकालना होगा। तो मिश्रधन बराबर क्या होता है, जब हमको ब्याज नहीं मालूम होता है तब, यदि ब्याज मालूम होता तो आसानी से निकाल लेते, लेकिन जब हमको ब्याज नहीं मालूम है तो उसके लिए हम फार्मूला का यूज करेंगे कि P into one plus R गुने टी बटा एक सौ, ठीक है, जहाँ पे मूलधन हमको दिया गया है बत्तीस सौ, बत्तीस सौ इंटू वन प्लस दर दिया हुआ है सिक्स, छः पूर्णांक एक बटा दो प्रतिशत, इसको हम तोड़ सकते हैं तो छः दूना बारह एक तेरह बटा दो होगा, दो हम नीचे लिखेंगे, गुने तीन, सॉरी गुने गुने पाँच है क्योंकि समय पाँच वर्ष है, और यहाँ पे दो गुने एक सौ कर दीजिए। यहाँ पे एक बार और हम आगे बढ़ा लेते हैं, बत्तीस सौ गुने वन प्लस कितना हो जाएगा पैंसठ बटा दो सौ। अब यहाँ पे बत्तीस सौ गुने अगर इसको हम फ्रैक्शन करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा दो सौ पैंसठ बटा दो सौ, दो जीरो से दो जीरो काट दीजिए, सोलह से काट दीजिए दो बार में, और यहाँ पे आ गया सोलह इंटू टू सिक्स फाइव। अब इसको हम मल्टीप्लाई करके लिख सकते हैं, तो इसको मल्टीप्लाई जब हम करेंगे तो आ जाएगा हमारा बयालीस सौ चालीस रुपया, और यही मेरा आंसर हो जाएगा। ठीक है, उम्मीद है ये आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे देखते हैं छः नंबर, कौन सी धनराशि साधारण ब्याज की छः प्रतिशत वार्षिक दर से पाँच वर्ष में पैंसठ सौ रुपया हो जाएगा। यहाँ पे देखिए पैंसठ सौ रुपया हो जाएगा का मतलब क्या हो गया कि ये हमारा ए दिया हुआ है, मतलब मिश्रधन दिया हुआ है, हमको निकालना है मूलधन निकालना है, जबकि दर दिया हुआ है और समय भी दिया हुआ है। तो, तो मूलधन बराबर हो जाता है, मूलधन बराबर हो जाता है एक ए गुने एक सौ बटा एक सौ प्लस आर गुने टी। मतलब यहाँ पे हो गया मिश्रधन गुने एक सौ बटा एक सौ प्लस दर गुने समय। अब हम इस पे, क्योंकि यहाँ पे हमको ब्याज नहीं मालूम है, अगर ब्याज मालूम होता तो हम आसानी से निकाल सकते थे, ठीक है, अमाउंट में से ब्याज को घटा देते मूलधन निकल जाता। लेकिन यहाँ पे क्या है कि हमको ब्याज मालूम नहीं है तो हम इस तरह से इस फार्मूला का यूज करेंगे। तो यहाँ पे मिश्रधन दिया हुआ है पैंसठ सौ गुने एक सौ बटा एक सौ प्लस दर दिया हुआ है छः और समय दिया हुआ है पाँच। चलिए तो ये हो गया पैंसठ सौ इंटू एक सौ बटा ये हो जाएगा छः पचे तीस, एक सौ तीस हो जाएगा। इसको हम काट सकते हैं, तेरह पच्चे पैंसठ कट जाएगा, यानी कि अब गुना कर देंगे तो पचास डबल जीरो, यानी कि इसका आंसर आ जाएगा हमारा पाँच हजार रुपया। क्या निकला? मूलधन निकल गया। ये मेरा मूलधन हो गया। ठीक है, उम्मीद है ये कंसेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। चलिए दोस्तों, यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि मैं simple interest का आगे वाला वीडियो जब मैं अपलोड करूं तो आप तक पहुंच जाए, इसलिए सब्सक्राइब करना जरूरी है। यदि आप नए हैं तो, यदि आप पहले से सब्सक्राइब किए हुए हैं तो कोई बात नहीं है, आप लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। ठीक है, आज का, आज ये बेसिक था, इसके बाद जो मैं वीडियो डालूंगा उसमें जो है कि आपको केवल ट्रिकी, अ, सॉल्यूशन बताऊंगा, आपको कठिन से कठिन प्रश्न को भी, अ, चुटकी में कैसे निकालेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा ट्रिक के द्वारा, एक छोटा-छोटा ट्रिक के द्वारा। तो चलिए आज के लिए इतना ही। So thank you.